राचीन काल से ही कुशा का बहुत अधिक महतु बताया गया है। गया है तो पित्रों का सराथ पूर्ण हो जाता है लोकल एटिन को क्या कहते हैं हरद्वार के जोति सी सुनिये तरष संसार में कुछ चीज़ोगों को पुइतर माना है जैसे तूलीसी, उसा, अनामी का व considers बहुत है क्योंकि एक स्राद के दोरान इसमें जो हमारी अनामी का हुली है इसमें एक मुठी पहनाते हैं बनाकर भी पुसाखी और तत्रश्चाद स्राद का गारिये तरबन इत्यादी करने का विधान है उससे बहुत पवित्रता बनी रहती है और हमारा स्राद निल्वी घृत्ता से प होता है और कि सी पमक्रण बख्यशन चेम बहुत ही सिरस्ध मांनते हैं स्राद करते शांवात Issue सब्सक्या ना हता बहुत सुराद करना बहुत ही सुभ है और उससे हमारा स्रात का गर्म निर्भ मेरता से होता है हम पहनते हैं यह होती है इसका बहुत ही प्रीयों करते हैं यह सभी पूजा में लोगती है और तिलत में विए इसका प्रियों करते हैं तो इस पांच उगलियों में यहे इसको पवित्र माना है पूजा के योग्य है यहां पर खुशा घाट भी है और प्राचीन काल से ही यहां खुशा बहुत ही मात्रा में होती है और जब समुद्र पंथर वा था देवताओं राक्स्वसों के द्वारा उस अम्रित करश को उस खुशा के मध्ये में ही छिपाया था और उसकी कुछ बोले यहां पर छलक कर दि तो इसी लिए कुशा का बहुत ही सास्तों में में है और प्राचीन ताल से ही रिसी मुनी इसके आसन पर बैठते हैं पूजा करते हैं और हमें सच्चे मन से स्रदाभक्ति जे कुशा आशन पर ही बैठ कर गे स्राध कारिये को संपन करना चाहिए तो यही बहुत स्रेश होता झाल